Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं gujarat pipavav port limited के बारे में और इसका मैंने यहाँ पे विकीपीडिया ओपन करके रखा है, जो गूगल पे डालने के बाद, इसका नाम डालने के बाद ये आता है पोर्ट पिपावा करके लिख के आता है। और इसके बारे में आज हम देखने वाले हैं फुल डिटेल। और इस पे मेरा ये सेकंड वीडियो, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, तो वो वीडियो में और ये वीडियो में क्या डिफरेंस है ये भी हम देखिए आप, आपको बताने वाला हूँ। प्लस यहाँ पे इसका प्राइस वो टाइम पे क्या था और अभी क्या है, ठीक है, तो ये भी हम कंपेयर करेंगे। तो पहले जिन्होंने देखा है वो वीडियो उसको उनको पूरा डिटेल में वो वीडियो मिल गया होगा। और ऑलरेडी यहाँ पर मैं फिर भी कोशिश करूँगा जितना अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर सकूँ वो आपके लिए और यूज़फुल हो, उसी तरीके से मैं बताऊंगा और उसके शेयर के बारे में भी कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, पोर्ट पिपावा, ये इसका काम क्या है, इंडियाज़ फर्स्ट पोर्ट है ये प्राइवेट सेक्टर में। और ये वेस्ट कोस्ट इंडिया कंटेनर और bulk, bulk and liquid cargo के लिए इनका पोर्ट है। और ऊपर से ये it is lead promoter, इसका जो लीड प्रमोटर है, its lead promoter is A M P terminal. तो ए एम पी टर्मिनल ये बहुत बड़ी कंपनी है जो one of the largest container terminal operator है और उस वर्ल्ड के अंदर तो लार्जेस्ट है ये वर्ल्ड के अंदर। और the service include pilotage, towage ये काम करती है ए एम पी टर्मिनल, ठीक है, और cargo handling and logistic support. तो ये ए एम पी टर्मिनल काम करती है जो इसके साथ जुड़ी हुई है। तो बहुत बड़ा इनका जो माल ट्रांसफ़र करना है या यहाँ से वहाँ शिफ्ट करना है, शिपिंग करना है, तो उसके लिए ये काम करती है, ठीक है। और ये पोर्ट, पोर्ट यानी आपको अगर आइडिया होगा तो ये समुंदर से पार करने के लिए वो चीज़ें जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वहाँ पर, और जिसको हिंदी में बंदर बोलते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर ये चीज़ें अवेलेबल होती है, इनका बिजनेस वहाँ पर होता है, ठीक है। और ये फाउंडर इसके कौन है, निखिल गांधी है। और ऑनर इसके कौन है, एपी मोलर मायर्स ग्रुप, ठीक है। और यहाँ पे ये फाउंडेड इन 1996 की कंपनी है, हेडक्वार्टर पिपावाव जो गुजरात के अंदर ही है। और इसके अंदर की पीपल कौन है उसके बारे में बताया, इसके सीएफओ कौन है, एमडी कौन है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। अभी हम, मैं आपको इसका वेबसाइट थोड़ा दिखा देता हूँ जहाँ पर आपको आइडिया आ जाएगी कि इनकी सर्विसेज किस टाइप की है। तो यहाँ पर ये है इसका वेबसाइट और यहाँ पे देखो ये है एम पी टर्मिनल्स, ठीक है, पिपावा का। M P terminal Pipavav is a all weather port located just 152 nautical nautical miles from Nhava Sheva Mumbai. तो न्हावा शेवा मुंबई से थोड़ा ये 152 नॉटिकल माइल्स इतना दूर है ये। और the port well connected to the hinterland and the key market in the north west of India via rail and road. तो यहाँ पे जो यहाँ पे ये चीज़ें दिख रही है वो इनके सर्विसेज है, प्रोडक्ट सर्विसेज है। और यहाँ पे थोड़ा नीचे हम आने के बाद यहाँ पर देखो ये रेल दिखा रहा है, तो ट्रेन से भी जो माल ट्रांसफ़र ट्रांसपोर्ट करना है, ठीक है, गुड्स ट्रांसफ़र करना है, तो उसमें इनका ये सपोर्ट, ये इनका बिजनेस है और यहाँ से ये सर्विसेज देती है, ठीक है। और यहाँ पे और थोड़ी और डिटेल दे देता हूँ जो अवेलेबल है और जो आपको इजीली समझ में आए। तो की सर्विसेज यहाँ पे बताया तो कंटेनर सर्विस है, तो कंटेनर सर्विसेज में ये कंटेनर प्रोवाइड करते हैं, इनके खुद के जो कंटेनर है जिससे माल ट्रांसफ़र होता है यहाँ से वहाँ, जिसमें रेल होता है, रेल से भी होता है, ठीक है, और शिप से भी होता है। तो ये सारी चीज़ें जैसे कार्गो है, लिक्विड कार्गो, तो ऑयल है या कोई चीज़ लिक्विड वाली चीज़ें हैं, केमिकल्स है, तो चीज़ें भी वो सर्विस, पेट्रोलियम जैसे प्रोडक्ट है, एलपीजी है, तो ये भी लिक्विड में से जाता है, लिक्विड कार्गो में से शिपिंग से भी जाता है। बल्क कार्गो भी ये करते हैं, बड़े-बड़े एकदम बल्क में, ठीक है। तो फर्टिलाइज़र रैक्स है, मोशन वेट ब्रिज है, तो नील कोटिंग प्लांट्स, तो ये सारी चीज़ें ये बल्क में भी वो शिफ्ट करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं। और यहाँ पे इनके इनके साथ इनका टाई अप है, जैसे शिपिंग लाइन्स है ये कंपनीज के साथ, ठीक है, तो इनके साथ मिलके ये काम करती है और इनके साथ ये जुड़ी हुई है, तो ये सारी कंपनियाँ इसी के साथ, इनके साथ ये बिज़नेस करती है। तो इस टाइप का इनका बिज़नेस है और इसमें इनके जो भी फेयर रेट है ये सारी चीज़ें आपको देखने मिल जाएगी, ठीक है। तो इनके टैरिफ क्या है यहाँ पे आप देख सकते हो जाके, ये वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा कि अगर किसी को जस्ट आपको जानना है या किसी को ये सर्विस यूज़ करके देखनी है जो ये बिज़नेस में हो गए, तो उनको पता चल जाएगा कि इनकी टैरिफ क्या है, कैसे ये माल यहाँ से वहाँ भेजते हैं, ठीक है, और कितना चार्जेस लेते हैं। तो ये इनका बिज़नेस है। अभी हम इसका शेयर देखेंगे, इसका शेयर कैसा है।
तो यहाँ पर हम देखेंगे इसका शेयर और यह एक ग्रो ऐप है और ग्रो पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा और इसमें मेरा अकाउंट भी है, ठीक है। तो यहाँ पर Gujarat Pipavav Port का यहाँ पर डिटेल देखेंगे क्योंकि मनी कंट्रोल का डिटेल नहीं आ रहा है, नहीं तो मैं नॉर्मली मनी कंट्रोल बताता हूँ। तो मनी कंट्रोल का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है आज, तो इस वजह से मैं आपको ग्रो पे दिखा देता हूँ। यहाँ पर भी अच्छे से डेटा बताया जाता है, ठीक है। तो ओवरऑल इस पर हम चीज़ें देख लेंगे। ये जो प्राइस चल रहा है 93.40 का, ये फ्राइडे का प्राइस है, ठीक है। 11 फरवरी का प्राइस है और 11 फरवरी का प्राइस 93.40 है। और वन डे का चार्ट यहाँ पे देखो नेगेटिव है और दो परसेंट तो गिरा था, ठीक है। और यहाँ पर इसका वन वीक का देख लो, वन वीक में ये शेयर लगभग कितना गिरा है ये भी देख लो, 97 के हाई से ये यहाँ तक आया है, तो तीन साढ़े तीन परसेंट ये गिर चुका है। और वन मंथ में ये लगभग साढ़े पाँच परसेंट गिर चुका है, पाँच साढ़े पाँच परसेंट गिरा है ये। और एक साल के अंदर ये two point nine one percent ये डाउन है और तीन साल में इसने प्रॉफिट दिया है, ठीक है। तीन साल में इसने पंद्रह परसेंट प्रॉफिट दिया है और पाँच साल वाले को इसने फोर्टी थ्री परसेंट का लॉस दिया हुआ है। तो फ़िलहाल ये नॉर्मली ये नेगेटिव ही रिटर्न देता हुआ नज़र आया है, सिर्फ तीन साल वालों को प्रॉफिट दिया है तो इतना कोई ख़ास प्रॉफिट है ही नहीं। तो ये शेयर आखिर इतना डाउन क्यों रहता है, इसमें प्रॉफिट क्यों नहीं होता है, ये सारी चीज़ें भी देखेंगे जब मैं इसका फाइनेंशियल पूरा डिस्कस करूँगा आपके साथ, ठीक है। और यहाँ पर कुछ ओवरव्यू देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो उसका जो लो है कितना मारा था उस दिन फ्राइडे के दिन, तो ये बता रहा है, और उसका हाई कितना था। और इसका बावन वीक लो कौन सा है, 90 का है, तो ये बावन वीक लो के आसपास आ चुका है। और इसका हाई कितना है, 124। तो इसने ज़्यादा ग्रोथ दिखाया नहीं है पूरे साल के अंदर, तो ग्रोथ होना बहुत बाकी है इसमें, ठीक है। और यहाँ पे शेयर कितने ट्रेड हुए ये भी यहाँ पे दिखा है, वॉल्यूम कितना हुआ और कितने वैल्यू का वो शेयर आज उस दिन ट्रेड हुआ है, वो भी यहाँ पे बता रहा है। और एनालिस्ट रिस्क के बारे में बोल रहे हैं, सिक्सटी परसेंट लोग बोल रहे हैं कि बाई करो, सिक्सटी परसेंट का इनका कहना है कि बाई कर सकते इसको, और ट्वेंटी सेवन परसेंट बोल रहे हैं कि होल्ड करो, और सेवन परसेंट सेल करने को बोल रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे पंद्रह एनालिस्ट है जिनका ये रिकमेंडेशन है। और यहाँ पे फंडामेंटल्स देख लो इसके, तो मार्केट कैपिटल इसका चार हज़ार छः सौ सत्रह करोड़ का है।
Return on equity nine percent नौ दस टका ये रिटर्न ऑन इक्विटी देता है। और अर्निंग पर शेयर इसका देखो ईपीएस चार का है, डिविडेंड यील्ड चार परसेंट का है, तो डिविडेंड भी अच्छा देती है कंपनी, ठीक है। चार परसेंट मतलब बैंक बैंक के इंटरेस्ट से अच्छा रिटर्न आपको डिविडेंड मिल जाएगा। और बुक वैल्यू इसका फोर्टी फाइव का है और इंडस्ट्री पी इसका ये है और इसका खुद का जो पी है वो बीस का है, ठीक है। तो पी इंडस्ट्री पी से इसका खुद का पी ज़रा महंगा है और पीबी रेशियो भी अच्छा है। तो सारी चीज़ें हम इसके डिटेल में और जगह से देख लेंगे, ठीक है। और रिवेन्यू देख लो तो 2020 का यहाँ पे बता रहा है रिवेन्यू और ये क्वार्टरली है, तो ये क्वार्टर का 2020 का क्वार्टरली क्वार्टरली देखना है या ईयरली, दोनों चीज़ें अवेलेबल है। तो हम पहले ईयरली देख लेते हैं, क्वार्टरली हम कहीं और से देख लेंगे। तो यहाँ पे ईयरली देख लेते हैं। तो 2017 में देखो 683 करोड़ का रेवेन्यू था, उसके बाद 649 करोड़ का रेवेन्यू हुआ, फिर 702 करोड़ का, फिर 735, मतलब एक ही रेंज में इसका रेवेन्यू चलता आ रहा है अभी तक, ठीक है। और प्रॉफिट की बात करेंगे तो प्रॉफिट भी देख लो 282 करोड़ का प्रॉफिट था स्टार्टिंग में 2017 में, फिर डाउन आया 221, फिर 237, फिर 319 और बाद में अभी 222 करोड़ का 2021 में इसका प्रॉफिट नज़र आ रहा है। तो प्रॉफिट में भी सेम रेंज ही है, अप डाउन अप डाउन दिख रहा है, बट वही रेंज में चल रहा है। इसकी नेटवर्थ भी यहाँ पे देख लो, नेटवर्थ भी जो है अभी एक ही रेंज में है और 2239 की नेटवर्थ है इस, इनकी। और यहाँ पे इसके बारे में कुछ न्यूज़ वगैरह है तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे इवेंट में बताता है कि रिसेंट कुछ इवेंट आने वाला है क्या। तो 10 फरवरी का इसका इवेंट हो चुका है और board meeting board of director का था और वो किस रिलेटेड था, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स थे इसके, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स इसके आ गए हैं और उसके बाद वो क्या रिजल्ट्स आए वो सारी चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे दो महीने पहले का न्यूज़ में दो महीने पहले का न्यूज़ है, तो फ़िलहाल अभी ये अपने काम का नहीं है क्योंकि दो महीने पहले का है। और यहाँ पे नीचे देखेंगे तो कंपनी के बारे में यहाँ पर भी डिटेल दिया होता है और कब की है कंपनी, कब फाउंडेड है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे होती है। इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर प्रमोटर का 44 परसेंट तक शेयर प्रमोटर के पास है। फॉरेनर फॉरेनर्स फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास देखो 22 परसेंट है, म्यूचुअल फंड के पास 20 टक्का है। तो सबके पास है यहाँ पर और रिटेल एंड अदर्स के पास तेरह परसेंट है। तो रिटेल एंड अदर्स में हम लोग आ जाते हैं, ठीक है। अदर डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के बाद इंस्टीट्यूशन के पास आधा टक्का है। तो सबने इसमें इन्वेस्ट किया है। और टॉप म्यूचुअल फंड जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, ऐसे चार टॉप म्यूचुअल फंड है। टाटा स्मॉल कैप ने भी इसमें इन्वेस्ट किया है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने भी इसमें इन्वेस्ट किया है, टाटा इंफ्रास्ट्रक्चर ने भी इन्वेस्ट किया है, डीएसपी इंफ्रास्ट्रक्चर ने भी इसमें इन्वेस्ट किया है। कितना परसेंटेज इन्वेस्ट किया है ये बताया है। और चाहिए तो आपको देखना है तो मैं जस्ट आपको एक दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये ओपन किया मैंने टाटा का, और यहाँ पे इनके फंड कौन से है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इन्वेस्टेड किस में किया है वो सारी चीज़ें यहाँ पर होती है, तो डिटेल में आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इसका नाम रहेगा, ये सी ऑल करेंगे तो कौन से कौन से इसमें इन्होंने इन्वेस्ट किया। देखो gujarat pipavav port services equity 2.6 इन्होंने इन्वेस्ट किया है। तो 41 ऐसे होल्डिंग्स है इनके टाटा के, जिसमें से इसमें भी इसने 2.6% होल्ड किया हुआ है। तो ये सारी डिटेल यहाँ पे होती है। तो इस तरीके का यहाँ पे डेटा अवेलेबल है और मैंने आपको दिखा दिया ग्रो पे किस तरीके से उसका डेटा होता है और डेटा कितना इसमें इम्पोर्टेंट था, वो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी है। अभी इसका डिटेल में फाइनेंशियल देखते हैं। इसका फाइनेंशियल देखने वाले हैं, ठीक है। तो स्क्रीनर पे पूरा डिटेल अच्छे से अवेलेबल होता है, इसलिए मैं यहाँ पर प्रीफर करता हूँ। तो यहाँ पर पहले प्रॉज एंड कॉन्स देखेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव क्या है इसमें, ये सबसे पहले देखेंगे। तो company has reduced debt and company is almost debt free. तो ये सबसे अच्छी बात होती है कंपनी के लिए कि कंपनी पे कोई कर्जा ना हो या कर्जा कम हो, तो ये बहुत अच्छी बात होती है। और stock is providing good dividend, dividend अच्छा देती है कंपनी। 4.82 का बताया। Company has been maintaining healthy dividend pay out, dividend pay out भी अच्छा देती है, 91.49% का पे आउट इसका परसेंटेज अच्छा है। और द कंपनी हैज़ डिलीवर, ये कॉन्स में बता रहे हैं, नेगेटिव चीज़ इसमें क्या है, तो the company has deliver poor sales growth. तो सेल्स ग्रोथ थोड़ा ख़राब है, तो हमने वहाँ पे ओवर ओवरव्यू में देख लिया ग्रो पे थोड़ा बहुत, तो सेल्स में ज़्यादा कोई ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं था। तो पाँच साल का यहाँ पे एवरेज बता रहा है 2.13 का यहाँ पे ग्रोथ है, तो कोई इतना खास है नहीं हो। Company has low return on equity, return on equity भी इतना खास नहीं, ग्यारह परसेंट का, ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट का लास्ट तीन साल से इसका रिटर्न ऑन इक्विटी चल रहा है, तो वो भी इतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे इसके क्वार्टरली रिजल्ट बताया तो क्वार्टरली रिजल्ट देख लो, मार्च 2019 से बताया है, तो तभी 180 करोड़ का सेल किया था कंपनी ने। फिर उसके बाद थोड़ा बहुत वही रेंज में दिख रहा है सेल्स, ज़्यादा कुछ बढ़ा नहीं है। और अभी तो 169 करोड़ का, तो अभी थोड़ा सेल्स कम है दिसंबर का। ये जस्ट दिसंबर का रिज़ल्ट हमने बात किया, तो ये है दिसंबर का रिज़ल्ट जिसमें सेल्स थोड़ा कम हुआ है। और यहाँ पे एक्सपेंसेस भी उसके मुकाबले देखो एक्सपेंसेस थोड़े कम है तो प्रॉब्लम नहीं होता, जितना एक्सपेंसेस कम हो उतना अच्छा होता है। तो एक्सपेंसेस देखो 82 करोड़ का यहाँ पे एक्सपेंस है और पहले 81 करोड़ का वो टाइम पे था 2019 में। तो उसके बाद प्रॉफिट कितना बचता है देख लो, तभी 100 करोड़ का प्रॉफिट बचा था, अभी 87 करोड़ का प्रॉफिट बचा है। तो थोड़ा प्रॉफिटेबिलिटी और ऑपरेटिंग मार्जिन अच्छा है इसका, 51% है, पहले 55% था, तो ऑपरेटिंग मार्जिन भी ज़्यादा बचना चाहिए। अदर इनकम में देखो पहले 11 करोड़ का था, अभी 17 करोड़ का अदर इनकम से भी आ रहा है इनको। इंटरेस्ट ये 1 करोड़ का पे कर रही है, पहले इंटरेस्ट नहीं पे कर रही थी, मतलब अभी भी लोन है तभी इंटरेस्ट पे कर रही है, ठीक है। और लोन कितना है ये भी हम देखेंगे। और यहाँ पे इसके बाद नेट प्रॉफिट कितना बच रहा है, पहले 51 करोड़ प्रॉफिट बचता था 2019 में, अभी 44 करोड़ का प्रॉफिट बचा है। तो नेट प्रॉफिट इतना है, लेकिन प्रॉफिट तो है कंपनी के पास, ठीक है। और प्रॉफिट एंड लॉस में कंप्लीट यहाँ पे एक एक साल का बताया तो 2009 से ये अभी तक का बताया है, तो 221 करोड़ का सेल करती थी 2009 में, और अभी 716 करोड़ का आ, सेल कर रही है, ठीक है। उसमें बहुत अप एंड डाउन आते आते, लेकिन कंपनी का सेल्स फिर भी अच्छा है। और एक्सपेंसेस उसके मुकाबले देखो एक्सपेंसेस कम होना अच्छी बात होती है। 170 करोड़ का तभी एक्सपेंसेस था, अभी देखो 317 करोड़ का एक्सपेंसेस है, और तभी 51 करोड़ 51 बचा था ऑपरेटिंग प्रॉफिट, अभी 400 करोड़ तक बच गया है 399। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट तभी 23% था, अभी 56%, तो बहुत अच्छा है। इंटरेस्ट तभी 116 करोड़ पे किया था और अभी 5 करोड़ इंटरेस्ट पे कर रही है लोन पे, ठीक है। अदर इनकम तभी कुछ नहीं था, माइनस में था, अभी यहाँ पे 21 करोड़ का अदर इनकम भी आ रहा है। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट देखो पहले 2019 में लॉस था 116 करोड़ का, अभी 187 करोड़ का ये प्रॉफिट कर रही है, ठीक है। तो प्रॉफिट अच्छा है कंपनी का। और यहाँ पे बैलेंस शीट में देखेंगे हम इसका बोरोविंग जो लोन है, तो कंपनी का पहले लोन था 1089 का 2009 के टाइम पे, 1089 मतलब 1089 करोड़ का लोन था। उसके बाद कंपनी का लोन थोड़ा कम होते होते फिर माइनस में, मतलब ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया था। फिर उसके बाद देखो फिर भी 2020 में 58 करोड़ का लोन लिया, फिर 47 करोड़, अभी 35 करोड़ का लोन है कंपनी पे, ठीक है। तो लोन अभी कम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और वो लोन भी फिर से ज़ीरो हो सकता है। तो या फिर अभी अगर दिसंबर का डेटा आता यहाँ पे नीचे बैलेंस शीट में, तो उसमें पता चल जाता कि लोन अभी कितना बचा है, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पे फाइनेंशियल इसके स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है, इतने कोई ख़राब नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी है तो प्रॉफिट कर रही है, ठीक है, कंटिन्यू प्रॉफिट कर रही है, ये सबसे अच्छी बात होती है। तो ये चीज़ पॉजिटिव है इसमें, फाइनेंशियल इसका पॉजिटिव निकला है। अभी हम इसका फाइनल ओवरव्यू देखेंगे और मेरा फाइनल कॉल इस पे बताऊंगा कि इसको क्या करना चाहिए आपको, और मेरा वो पहले जो मैंने वीडियो डाला था वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो देखते हैं इसका फाइनल व्यू। तो यहाँ हम इसका टिकर टेप पे फाइनल ओवरव्यू देखने वाले हैं और इस पे मैं फाइनल कॉल देने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख लो, ये जो इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट है जिसमें से चार चीज़ें ग्रीन बता रही है, यहाँ पे रेड नहीं है, ये ग्रे कलर दिख रहा है, मतलब इनके पास ये डेटा नहीं है, इनसफिशिएंट डेटा है, ठीक है, इस वजह से इंट्रिंसिक वैल्यू कैलकुलेट नहीं, बट ये इंट्रिंसिक वैल्यू से सस्ता ही मिल रहा है, ये समझ लो। और इसका आर ओ ई अच्छा है, ठीक है, R O E versus F D rate, तो रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा है ऐसा ये बता रहे, एफ डी से रिटर्न अच्छे मिल रहे हैं। डिविडेंड रिटर्न यहाँ पे वो भी अच्छा मिल रहा है, एंट्री पॉइंट अच्छा है और नो रेड फ्लैग मतलब कंपनी के डूबने के चांसेस नहीं है, ठीक है, तो ये भी अच्छी चीज़ है। तो बाकी मेजोरिटी चीज़ें इसमें पॉजिटिव है। और इसका यहाँ पे वन वीक का रिटर्न्स चार परसेंट डाउन है, एक महीने का रिटर्न इसका पाँच परसेंट डाउन है, एक साल का रिटर्न इसका एक परसेंट डाउन है, डेढ़ परसेंट डाउन है, और पाँच साल का रिटर्न फोर्टी थ्री परसेंट डाउन है। और यहाँ पे मैक्स की बात करेंगे तो सेवेंटी टू परसेंट, यानी दस साल के अंदर, दस बारह साल के अंदर देखो दो हज़ार दस से चल रहा है, मतलब अभी बारह बारह साल पकड़ ही लो, कंप्लीट नहीं हुए, ठीक है, सितंबर में कंप्लीट हो जाएंगे बारह साल, लेकिन दस बारह साल के अंदर कंपनी ने कोई बड़ा ग्रोथ दिया नहीं है, ठीक है। और लेकिन अगर यहाँ पे 53 का जो यार 41 का जो लो था वहाँ पर आपकी बाइंग होती और यहाँ पे 261 का था तो वहाँ पर आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाता। बट ये ऑलरेडी अभी नीचे आने के बाद ये परसेंटेज कैलकुलेट किया है जो इतना कोई ख़ास नहीं है, तो इतने टाइम से शेयर को होल्ड करने से आपको कोई इतना बेनिफिट नहीं होता, ठीक है। जो भी है यहाँ पे मैं सीधा जो भी अवेलेबल है वो बता रहा हूँ, बट ये इसमें आगे जाके इसमें अच्छी और अपॉर्चुनिटी निकली और ग्रोथ निकला तो बहुत ज़बरदस्त ये पैसा कमा के दे सकता है, ऐसा नज़र आ रहा है, क्योंकि हर एक चीज़ प्रॉफिटेबल पे होती है, प्रॉफिटेबिलिटी पे होती है। तो फ़िलहाल अभी तो शेयर अच्छा नज़र आ रहा है, अपॉर्चुनिटी में नज़र आ रहा है, तो आगे शायद दे सकता है अगर आपको भरोसा है तो कंपनी पे, ठीक है। एसआईपी करने वाले को भी छः साढ़े छः परसेंट का लॉस ही होता, तो एसआईपी करने वाले को भी कोई फ़ायदा नहीं होता। और यहाँ पे इसका स्मॉल कैप है, चार हज़ार पाँच सौ पंद्रह करोड़ का मार्केट कैपिटल बता रहा है। और यहाँ पे मॉडरेट रिस्क बता रहा है, मतलब मीडियम रिस्क है। निफ्टी से ये two point two six X ये मल्टीप्लाई करने के बाद इतना ये वोलेटाइल है, तो मतलब इतनी गुना ये वोलेटाइल है, टू पॉइंट टू सिक्स गुना ये वोलेटाइल है निफ्टी से। तो और यहाँ पर भी देखो 67 परसेंट का लोग बोल रहे हैं इसको बाय करके चल सकते हैं। तो जो भी डेटा यहाँ पे अवेलेबल है तो मैंने आपको बता दिया है। और मेरा जो पहला वीडियो इस पर था वो वो भी मैं बता देता हूँ। ये है वो वीडियो जो जब 95 का प्राइस था और 23 दिसंबर का ये वीडियो है और 542 लोगों तक ये पहुँच चुका है अभी तक, ठीक है। तो तभी इसका जो प्राइस था और तब का और तभी उसका मार्केट कैपिटल था, तो लगभग आज भी वो मार्केट कैपिटल देखो यहाँ पे आपको नज़र आता रहेगा, या फिर आपको नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ four thousand five hundred ninety seven का इसका मार्केट कैपिटल था और अभी भी वो लगभग वही रहेगा मार्केट कैपिटल, क्योंकि प्राइस में ज़्यादा डाउन साइड नहीं आया है, ठीक है। तो फ़िलहाल अभी भी बाइंग रेंज में नज़र आ रहा है, इसलिए मैंने आपको बताया, क्योंकि वो दिसंबर में भी बाइंग रेंज में था, अभी भी बाइंग रेंज में है। और दिसंबर का अगर मैं दिखा दूँ आपको तो एक साल में देख लो या तीन महीने का यहाँ पे चार्ट नहीं है, तो यहाँ पे दिसंबर जब मैंने डाला था तो ये दिसंबर का कौन सा तारीख है ये भी देख लो, तेईस दिसंबर है। तो तेईस दिसंबर का जो प्राइस था, ठीक है, यहाँ पे बाईस नज़र आ रहा है, तो यहाँ पे बाईस तेईस का जो प्राइस था वहाँ से एक बार ये ऊपर आ गया था, ठीक है। लेकिन जितना प्रॉफिट चाहिए सौ रुपये भी हो गया था ये तेरह जनवरी को, तो तेरह जनवरी को सौ में जिसको बेचना था वो बेच सकते थे, लेकिन चार पाँच रुपये जिसको प्रॉफिट चाहिए पाँच छः परसेंट हो जाता है इसका मतलब पाँच छः परसेंट, लेकिन मैं यहाँ पे बीस बाईस परसेंट पच्चीस परसेंट के लिए वेट करता हूँ। तो फ़िलहाल तो बीस के ऊपर ही लेता हूँ प्रॉफिट, इसलिए मैं अभी भी इसमें होल्ड करके रखा है। उसके बाद मार्केट भी ऑलरेडी अप डाउन ज़्यादा हो रहा है, इंडेक्स भी ज़्यादा अप एंड डाउन हो रहा है, इस वजह से शेयर भी अप डाउन हो रहा है, ठीक है। तो आगे जाके ये प्रॉफिट दे सकता है और चांसेस है इसमें, और मैं यहाँ पे बीस बाईस परसेंट की उम्मीद पे इसको होल्ड करके रख रहा हूँ, या लॉन्ग टर्म में भी जिसको चाहिए, लेकिन ऑलरेडी इसने लॉन्ग टर्म में दिए नहीं है इतने प्रॉफिट, बट किसी को ओनली डिविडेंड भी चाहिए तो सेफ इन्वेस्टमेंट है, आपको डिविडेंड भी अच्छा मिलते जाएगा। और प्लस फ्यूचर में अगर यहाँ से शेयर इसका 200 का जो हाई था वो करती है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ पे 261 का इसका जो लाइफ टाइम हाई है उसको इसको तोड़ना पड़ेगा, फिर उसके बाद नए नए हाई बनाएगा, ठीक है। तो फ़िलहाल अभी तो मुझे ये बाइंग के रेंज में लग रहा है, ये मेरा पर्सनल व्यू है क्योंकि और इसमें मैं खुद इन्वेस्टेड हूँ इसलिए मैं बता रहा हूँ। और आपको चाहिए तो आप इसके बारे में और स्टडी कर सकते हो, देख सकते हो, लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ से प्रॉफिट ये लेके रहूँगा, 20 से 22 परसेंट का प्रॉफिट लेके रहूँगा। नॉर्मली मैं 21 परसेंट तो लेता ही हूँ, ठीक है। तो और ऑलरेडी मैं प्रॉफिटेबल हूँ, स्विंग ट्रेडिंग से अच्छा खासा प्रॉफिट कर चुका हूँ और मेरे आप पहले के वीडियोस भी देख सकते हो। और फिलहाल मार्केट अप डाउन चल रहा है, लेकिन जल्दी इसमें प्रॉफिट जैसे मूवमेंट अच्छा देना चालू करेगा, क्योंकि निफ्टी और सेंसेक्स इंडेक्स ज़्यादा गिर चुका है और ये करेक्ट करेक्शन मोड पे चल रहा है, इस वजह से बहुत सारे शेयर थोड़े डाउन में चल रहे हैं, लेकिन फ्यूचर में ये बहुत अच्छा दौड़ेगा और फिर से सब ठीक होने के बाद नॉर्मली सब शेयर भागना चालू करेंगे। तो फ़िलहाल आप इसमें इन्वेस्ट करके रख सकते हैं।
और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो क्योंकि चैनल पे अच्छे अच्छे शेयर्स आपको पता चलेंगे। कोई ख़राब यहाँ पे शेयर बताने की मैं कोशिश नहीं करता, ठीक है। जो भी है जिससे प्रॉफिट होगा और जिसमें मैं प्रॉफिट करता हूँ वही चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.